डेली लाइफ की कुछ ऐसी चीज़ें जिन्हें आप रोज देखते हो, लेकिन उनके पीछे का रीज़न जानने की आपने कभी कोशिश ही नहीं की होगी। जैसे कि कंप्यूटर और लैपटॉप के माउस का पॉइंटर टेढ़ा ही क्यों होता है? ये एरो सीधा भी तो हो सकता है। उसी के साथ ही भारत के नक्शे में श्रीलंका को क्यों दिखाया जाता है, जबकि ये एक अलग देश है। अब जहाँ तक बात है माउस के पॉइंटर की तो ये 45 डिग्री पर मुड़ा हुआ होता है, लेकिन पहले ऐसा नहीं था। पहले ये सीधा होता था। अब पहले के टाइम पे कंप्यूटर्स में ग्राफिक्स नहीं होते थे, हर चीज़ टेक्स्ट में लिखी होती थी। अब एरो सीधा रहता था तो वो टेक्स्ट को छुपा लेता था और कभी कभी टेक्स्ट में खुद ही गुम हो जाता था, क्योंकि अगर एरो सीधी टेक्स्ट लाइन के ऊपर रहता तो वो वर्ड्स को छुपा लेता, लेकिन अगर वो टेढ़ा होता है तो उसके नीचे वर्ड्स आसानी से देखे जा सकते हैं और एरो भी स्क्रीन पर गुम नहीं होता। अब जहां तक बात है कि भारत के नक्शे में श्रीलंका को क्यों दर्शाया जाता है, तो ऐसा होता है यूएन की लॉ ऑफ सी के तहत, जिसके अनुसार किसी देश की तटीय सीमा से 370 किलोमीटर तक समुद्र में किसी भी तरह की कोई भी चीज पाई जाती है तो उस पर उसी देश का हक होगा। अब श्रीलंका और भारत के धनुषकोडी के बीच की दूरी 30 किलोमीटर से भी कम है, इसीलिए तो श्रीलंका को भारत के नक्शे में दर्शाना अनिवार्य है।